दाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रेमों साथ मेरे उत्रा खंड में वादलों की ओर के ओर नीवादियां घीत सुनाये मीठे मीठे मेरे उत्रा खंड मेरे प्यार भलारों मेशते मेरा नाह मैं अधित्ती फोन नी आप फूमे उत्रा खंड के इन खूप शूरत पहारों से आप सब का स्वागत है आज की ब्लॉक के सुवाद कर रही हूँ मैं क्यूंकि मेरे ममी बना रही है उपले हमारी गड़वाली में उपले को गोसा कहते हैं आप हमारी वीडियो में बने रही हैं नए लोग है हमारे चैनल को लाइक सस्क्राइब करते हैं दोस्तों आज की ब्लॉक के सुवाद कर रही हूँ मैं सुवाद 10 बजे से और आप देख सकते हो वह बहुत तेज धूप आ रही है दूप के कारण भार आख भी नहीं खुल पा रही है और आज का टास्क मुझे मिला है उपले बनाने का जिसे हमारे गड़वाली में गोसा कहते हैं आज मैं वह बनाऊंगे अभी दूप रकार के बनाए जाते एक तो ऐसे लंबाई में बनते हैं एक को ऐसे बनाते हैं जैसे रोटी बनाते हैं यह देखो इनको हम अलग लग सेप देंगे इनका प्रयोग हम तब करते हैं जब बारिस के टाइम पर मच्छर होते हैं तब गाई और भैस के सामने इसको जलाकर रख देते हैं ताकि उन्हें जंगली मच्छर परिसान ना करें जो जंगली मच्छर होते हैं हमारे उनको दास कहते हैं जंगली मक्ही होती है बहुत प्रिशान करती है गाई भेंस को इसलिए इस उबले को जलाकर रख देते हैं यह मौटीन का काम करता है ममा हांची इसमें बहुत बदबु आरी है बदबु आरी है अच्छा ममा ममा हांची आज आप खाना बद बनाना क्यों आपके हाथ जंगे हो रखें अच्छा मैंने बना दिये इतने सारे उपले गोसे बना दिये हैं मैंने देखो दो सेब्देर का है एक रूटी के आगार का और एक ऐसे लंबाई में मेरे पुत रहा खंड में बागलों की योड के योडनी वादियां घीत सुनाएं मीठे मीठे मेरे पुत रहा खंड में अभी आ गई हूं मैं नहाके और साथ ही साथ मैंने कपड़े भी दूल दिये थे तो सारे कपड़े मैंने दूप में सुखाने के लिए डाल दिये हैं दोस्तों आजके लंज में मैं बना रही हूं फाना एसे उससे बनता है गैथ डाल से बनता है मगर मैंने आज और हड़ और जू कि छोटी चोटी पकोडियां कोई बनाते कोई नहीं नहीं बनाते है बेट मैं बना रही हूँ आभी तेल होगे है हमारे अच्छा सी गरम और फानु बहुत अच्छा होता है खाने में बहुत टेस्टी होता है jo चोटी चोटी पकोड़िया है, एक साइड से पक गई हैं, इन्हें हम पलट देंगे, यह होने वाली हैं, गोल्डन ब्राउन, बारी हो चुकी हैं, हमें इन्हें अलग निकाल लोंगे, अभी मैं अपने बेटे से पूछूँगे, कैसे हो रही हैं पकोड़िया, बहुत अच्छी हो रही है, उसको गरम भी लग रहा है, फिर भी वो खाए जा रहा है, मैंने यहां पर निकाल दी हैं पकोड़िया, तेल भी अच्छे से गरम हो गया है, और मैं डालूँगे इसमें जीरा जो हमारा पेस्ट है इसको हम इसमें डाल देंगे दाल का तो मैंने पीस रखी है दाल अब मैं इस डाल को अच्छी तरह से भुनूंगी भुनने से डाल का कच्चापन हर जाता है और ये खाने में और भी ज्यादा टेस्टी होती है हमें इसमें आड काहुंगी पानी अचरा नाचरा नतर है अच्छी तरह से इसमें इसमें आड कहूंगी पानी प्यास एड नहीं करेंगे, इसको ऐसे सीपिल बनाया जाता है, इसमें लैसून, हरी मिर्च और जीरा, इस सब मैंने पीस के रखा हुआ है, इसमें एड करूँगी मैं मसाले, नमक एड करूँगी स्वाद अनुसार, अब मैं मसाले एड करूँगी, यह मिक्स मसाले हैं, जो बेसिक मसाले होते हैं, अब मैं इसमें पकोड़ियां एड करूँगी, यह देखो, इसमें मैं नमक और मसाले बाद में एड करूँगी, क्योंकि नमक डालने से बिलकुल खटा हो जाएगा, तो जब हम खाने की तयारी करेंगी, तभी मैं इसमें नमक एड करूँगी, फानु बनकर हो गया है, इदम से तयार, और साथ ही साथ मैंने चड़ा रखेंगी, चावल, आज का ब्लॉग मैं यहीं पर करती हूँ, अगर पसंद आया होगा, तो मुझे लाइक करना, शियर करना और सब्सक्राइब करना, तब तक के लिए जय देभूम उत्राखन,